नमस्कार आप सभी को मेरा प्रणाम और गुद मॉर्निंग वीडियों को देखा उसको आपने लाइक किया सबस्क्राइब किया इसके लिए सबसे पहले आपका धन्यवाद आप लोगों के मुझे फॉन कॉल मिलते रहे हैं जिसमें आप लोगों ने मेरे को बोला था कि साफा बानने की जो गती है वो इतनी तेज रही कि वो उसको आसानी से नहीं बान पाए बिल्कुल मैंने आपकी इस प्रॉब्लम को इस पार समझा है इस बार हम ही काम करते हैं आप और हम दोनों साथ-साथ मिलकर के साफा बानेंगे हैं ओके सबसे पहले हम इसको लेंगे हैं आप इसको आराम से देखें बिल्कुल तसली से आप देखें इसको मैंने इसको टर्बन को लिया आप लोग इसको देख रहें अब इस टर्बन को मैंने यहां पर लगा दिया आप देखें वापस यह मैंने इसको यहां पर लगा दिया अब यह देखो यहां पर फिक्स होगे ना यहां से लिया एक चक्र दिया और इसको यहां से गुमाया अब आपको अलका सा पूरे साफे को दोनों हाथ से पकड़ के गुमाना है अब वापस मैंने इसको लिया देखिया आप वापस इसको यहां से लिया फिर यहां पे ले गया फिर मैंने इसको पीछे से लिया फिर मैंन इसको गुमा दिया है ना सरल है ना अब देखिए आप वापस इसको मैंने लिया यहां से पकड़ा यहां से गुमा दिया और फिर मैंने इसको यहां से लिया फिर गुमा दिया अब आप इसको देखते रहें कि मैंने इसको पकड़ा यहां से पकड़ा यह मेरा हाथ गया अब ही तरीके से में साफे को बांदने का प्रियास कर रहा हूं हर पेज जो है वो यह की तरीके से चल रहा है see we will take a single round then we will little tilt our entire turbine okay now what exactly we will do we will see the sides of this turbine okay and now we will shake our hand on it and now again we will you can see here it is and now it is here now I put my hand here and from back now tilt little sir turbine okay got it एक बाद फिर देखते अपन इसी को देखिए कितना सरल है यहां से किया फिर इसको यहां पर रखा फिर इसको गुए यह देखिया आप साफा है ना कितना सरल हो रहा है कि आप मेरे साथ साथ बांदेंगे तो आप भी इसको बहुत अच्छे से बांद पाएंगे ना अब आप देखिए यह मैंने यहां से इसको तोड़ा यह प्रैस इसलिए कर रहा हूं ताकि सामने से तोड़ा खूब शूरत दिखे आप देखिए आया यहां पर यहां पर कि आपको यह देखिए यहां से नीचे से उपर की तरफ जाना है यहां से नीचे से उपर की तरफ गए यहां पर आपने हाथ रखा और इसको पीछे घुमा दिया फिर मैंने इसको टिल्ट कर दिया अब आप देखिए वापस इस तरीके से है ना यह साफे को मैंने पुना फिर एक तरह से इस तरीके से घुमां यह घुमा वापस मैंने एक बार इसको पगड़ा है television अब आप देखिए अब ये क्योंकि last round है न तो इसको हम तोड़ा सा साफ इसलिए कर देते क्योंकि front में हमेशा यही रहेगा है न ये किया और इसको मैंने यह से गुमा दिया अब आप देख सकते हो पीछे से इसको किसी भी layer में से मैं इसको निकाल सकते है न अब इसको देख और ये साफा बनके तयार हो गया अब आप इस साफे को आथ से खोले हाथ में ले ले कुछ भी नहीं होगा वापिस आप इसको पहन सकते है और ये आपका साफा तयार तो मैं उम्मीद करूगी आपको ये साफा समझ में आ गया होगा है ना एक या दो बार आप इस वीडियो के साथ में प्रैक्टिस करेंगे तो आप अच्छे से साफा बानना सीख जाएंगे एक बार पुना आप सभी को नमस्कान खमा गणी आण्ड हाव एपी टी तैंक यू